देखिए दोस्तों, अगर आप इस एग्ज़ाम को वास्तव में ही क्रैक करना चाहते हैं तो आपको एक बात तो अपने माइंड में बिल्कुल सेट कर लेनी होगी कि आपके पास इस एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए केवल इस बार एक ही चांस है, केवल ये लास्ट चांस बचा हुआ है आपके पास। आपके पास केवल एक ही अपॉर्चुनिटी है इस बार और आपको अपना फोकस पूरा इसी पर लगाना है। अगर आपको सचमुच इस बार NDA में सिलेक्शन पाना है तो आपको इन चीज़ों को अपने माइंड से बिल्कुल निकालना होगा कि इस बार NDA में कितनी वैकेंसी हैं, कितने बच्चों ने फॉर्म फिलअप किया है और कितने बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है। इन सब चीज़ों पर आपका फोकस बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। आपका फोकस केवल अपनी तैयारी पर होना चाहिए। इसलिए आपको अपनी प्रिपरेशन आज से ही शुरू करनी होगी। इस वीडियो में आज मैं आपको पूरा स्टडी प्लान बताऊंगा, पूरी स्ट्रेटेजी आज मैं आपको यहाँ पर समझाने वाला हूँ। और एक चीज़ मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि इस वीडियो को आपका देखने का कोई फ़ायदा नहीं होगा अगर आपने इन बातों को फॉलो नहीं किया तो। इसलिए आपको आज से ही इन चीज़ों को फॉलो करना है, तभी आप अपना एग्ज़ाम बिना किसी कोचिंग की हेल्प के क्रैक कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपने मेरी इन बताई हुई बातों को फॉलो कर लिया तो आप 100% NDA का एग्ज़ाम क्लियर कर दोगे, ये मेरी गारंटी है आपको। लेकिन मेरी एक शर्त है कि इस वीडियो को आपको पूरा देखकर 100% फॉलो करना होगा, तभी आप इसके एग्ज़ाम को क्लियर कर सकते हो। इसे फॉलो करने के अलावा आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए दोस्तों, अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। साथियों, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि NDA एग्ज़ाम की तैयारी करने के लिए हमारी स्ट्रेटजी का पॉइंट नंबर वन है NDA एग्ज़ाम के सिलेबस को एनालाइज करना और इसका point to point exam pattern. तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि NDA के एग्ज़ाम के लिए आपको दो स्टेज से गुजरना होगा। पहला है इसका रिटन एग्ज़ाम, दूसरा है इंटरव्यू। आपका जो NDA का एग्ज़ाम है वो आपका दो सेक्शन में डिवाइडेड है। इसमें पहला है मैथमेटिक्स और दूसरा है जनरल एबिलिटी। और जनरल एबिलिटी दो पार्ट में डिवाइडेड है, पहला है इंग्लिश, दूसरा है जीके। तो इस तरह आपका जो NDA एग्ज़ाम होगा वो टोटल 900 नंबर का होगा और उसके बाद एसएसबी इंटरव्यू भी आपका 900 नंबर का होगा। दोस्तों, आपका जो सबसे पहला एग्ज़ाम होगा वो आपका मैथ का होगा और मैथ में टोटल आपके 300 मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे और इन क्वेश्चंस को करने के लिए आपको ढाई घंटे का समय दिया जाएगा। मैथ के एग्जाम के बाद आपका जनरल एबिलिटी का एग्जाम होगा जिसमें इंग्लिश और जीके से क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। इंग्लिश के पोर्शन से आपके 200 नंबर के क्वेश्चन आएंगे और जीके के पोर्शन से आपके 400 नंबर के क्वेश्चन आएंगे। इस तरह आपका जो जनरल एबिलिटी एग्जाम है वो टोटल 600 नंबर का होगा। जीके में आपकी टोटल जीके कवर होगी, history, geography, polity, science, science में आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इन सभी से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके साथ ही करंट अफेयर भी आपकी आएगी। तो इस तरह से इसका एग्जाम पैटर्न रहता है। तो अब बात करते हैं इसके सिलेबस की।
दोस्तों, सिलेबस मैं इस वीडियो में कवर नहीं कर रहा हूं क्योंकि सिलेबस की हमने पहले ही वीडियोस बना रखी हैं, आप वहां से जाकर इसका सिलेबस नोट कर सकते हैं। और एक बात मैं आपको बता दूं कि इसका जो सिलेबस है वो आपकी नोटबुक में एक एक टॉपिक आपका लिखा होना चाहिए कि किस टॉपिक से इसमें सवाल आएंगे। इसलिए हर सब्जेक्ट की नोटबुक के पहले पेज पर आपका सिलेबस लिखा होना चाहिए टॉपिक वाइज। इससे आपको पता चलता रहेगा कि आपका कौन सा टॉपिक कवर हो चुका है और कौन सा नहीं हुआ। और जब आप अपनी नोटबुक में इसका सिलेबस नोट कर लो, उसके बाद आपको एनालाइज करना है कि इस सिलेबस में से कौन से टॉपिक्स आपके कवर हो चुके हैं, कौन से आपको करने हैं और कितने टाइम में आपको कवर करने हैं। इसकी टाइम लिमिट भी आपको लिखनी होगी, कितने टाइम में मुझे ये कंप्लीट करना है, क्योंकि अगर आप टाइम लिमिट नहीं लगाओगे तो वो कभी भी कंप्लीट नहीं होगा। इसलिए आपको लिखना होगा कि इतने टाइम में मुझे ये चीज़ कवर करनी है। इसलिए आपको ये चीज़ें शुरू में ही लिख लेनी है ताकि आपकी नज़र डेली उस पर पड़ती रहे और आपको पता रहे कि आपका कितना कवर हो चुका है सिलेबस और कितना रह गया है। तो इस तरह से आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाता है। दोस्तों, NDA की तैयारी का पॉइंट नंबर टू आता है स्टडी मटेरियल। फ्रेंड्स, अगर आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और आपके पास एक बेस्ट क्वालिटी का स्टडी मटेरियल नहीं है, तो चाहे वह एग्ज़ाम कितना भी इजी क्यों ना हो, आप उस एग्ज़ाम को कभी भी क्लियर नहीं कर पाओगे। इसलिए आपको किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करने से पहले उसका बेस्ट स्टडी मटेरियल पता होना चाहिए, यानी कि जो आप स्टडी करने वाले हैं वो आप किस टीचर की हेल्प लेनी है, किस टीचर की हेल्प नहीं लेनी है, और आपके प्रैक्टिस सेट कौन से बढ़िया होते हैं, यानी कि अपनी प्रैक्टिस आप कहाँ से करें, कहाँ से ना करें, इन सभी की जानकारी आपको होना चाहिए। लेकिन आपको NDA एग्ज़ाम की बेस्ट बुक के लिए कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। हमने अपने चैनल पर वीडियो बना रखी है कि NDA के लिए कौन सी बेस्ट बुक मानी गई है, उसके लिए प्रैक्टिस सेट भी हमने बता रखे हैं, तो आप उस वीडियो को एक बार ज़रूर देखना। उस वीडियो में हमने पूरा खुलकर आपको बता रखा है सब कुछ, ए टू जेड आपको वहां पर मिल जाएगा बेस्ट बुक के बारे में। दोस्तों, उस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कि आप किस बुक को यूज़ करें और किस बुक को यूज़ ना करें, तो उस वीडियो को आप एक बार जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं NDA के एग्जाम की स्ट्रेटेजी के लिए पॉइंट नंबर तीन की। तो चलिए दोस्तों, अब आता है NDA एग्जाम की स्ट्रेटेजी का पॉइंट नंबर तीन, जो कि है टाइम टेबल। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपना कैलेंडर उठाना है और अपने टाइम को कर देना है बिल्कुल फिक्स कि आपके पास कितने दिन बचे हुए हैं, कितने दिन नहीं बचे हुए, आपका एग्जाम किस डेट को है। आज से लेकर उस दिन तक आपको टोटल डेज काउंट कर लेने हैं और उसको डिवाइड कर देना है अपने सिलेबस से, यानी कि आपका सिलेबस कितना बचा हुआ है और आप उस सिलेबस को कितने दिन में कंप्लीट कर लोगे और फिर कितने दिन आपके पास बचे हुए हैं, इन सबको आपको कैलकुलेट करना है। यानी कि जितने दिन आपके पास बचे हुए हैं उससे पहले ही आपको अपना सिलेबस कंप्लीट करना होगा और उसी के अकॉर्डिंग आपको अपना टाइम टेबल बनाना होगा, पढ़ने का टाइम पीरियड उसी के अकॉर्डिंग आपको करना होगा और तैयारी में लग जाना है पूरी मेहनत से आज से ही। और साथियों, आपको हर सब्जेक्ट के लिए अलग टाइम फिक्स करना होगा आपको देखना होगा कि किस सब्जेक्ट का सबसे ज़्यादा सिलेबस बचा हुआ है और किस सब्जेक्ट का सिलेबस कवर हो चुका है। आपको देखना होगा कि आप किस सब्जेक्ट में स्ट्रोंग हैं और किस सब्जेक्ट में आप वीक हैं। जो सब्जेक्ट आपका वीक है उसको आप ज़्यादा टाइम देना और जो सब्जेक्ट आपका स्ट्रोंग है उसका टाइम थोड़ा सा कम कर देना, ताकि आपका वीक पोर्शन भी आपका स्ट्रोंग हो जाए। दोस्तों, आपके हर सब्जेक्ट से सबसे पहले आपको उस टॉपिक को कवर करना है जहां से NDA के एग्जाम में सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस बनते हैं, यानी कि जहां से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उस टॉपिक को आपको सबसे पहले पढ़ना है, सबसे पहले उस टॉपिक को कवर करना है। साथियों, अब मैं आपको बता दूं कि आपको पता कैसे चलेगा कि किस टॉपिक से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो आपको कुछ भी नहीं करना, केवल एक काम करना है। आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को उठाना होगा, उनको पढ़ना होगा और उनमें देखना होगा कि आपके सबसे ज़्यादा क्वेश्चन किस सब्जेक्ट के किस टॉपिक से आ रहे हैं और हर साल किस टॉपिक में से क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं। उनको आपको नोट डाउन कर लेना है और उन्हीं को सबसे पहले आपको कवर करना है। तो इस तरह से आपको इम्पोर्टेंट टॉपिक्स का भी पता चल जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपको अपना खुद का एक शेड्यूल बनाना होगा, अपने खुद के इम्पोर्टेंट नोट्स तैयार करने होंगे और उसी शेड्यूल के, उसी सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको चलना होगा। उसी के अकॉर्डिंग ही आपको पढ़ाई करनी है। दूसरे के शेड्यूल को आप बिल्कुल भी कॉपी करने की कोशिश मत करना। आपको जो सूट करता है आप उस तरह से अपना शेड्यूल बनाना। अगर आपको दिन में पढ़ना अच्छा लगता है तो आप दिन में पढ़ना, और अगर आपको रात में ज़्यादा पढ़ने का मन करता है तो आप रात में अपना शेड्यूल बनाना। जैसा शेड्यूल आपको सूट करता है आप वैसा शेड्यूल बनाओ, इससे आपको कोई भी दिक्कत पढ़ाई में नहीं होने वाली। दोस्तों, अगर आप खुद का अपना एक शेड्यूल बनाते हैं तो ही आप इसकी अच्छी तैयारी कर सकते हैं। दोस्तों, हमारी स्ट्रेटेजी का पॉइंट नंबर फोर है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर। दोस्तों, जब आप अपना पूरा शेड्यूल बनाकर अपने सिलेबस का 70 से 80% सिलेबस कवर कर लो तो उसके बाद आपको क्या करना है, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के प्रैक्टिस सेट लगाने शुरू कर देने हैं। आप इसके प्रैक्टिस सेट ऑफलाइन भी लगा सकते हैं और ऑनलाइन भी लगा सकते हैं। ऑफलाइन प्रैक्टिस सेट आप मंगा सकते हैं, बाजार में बुक आती है प्रैक्टिस सेट की और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज चलती हैं, ऑनलाइन भी आप टेस्ट सीरीज दे सकते हो। क्योंकि प्रैक्टिस सेट लगाने से आपको अपनी तैयारी का पता चल जाएगा कि आपका कौन सा टॉपिक वीक है और कौन सा टॉपिक आपका बहुत अच्छा हो चुका है। तो इस तरह से आपको अपनी प्रैक्टिस सेट लगाने हैं। दोस्तों, आपको अपनी तैयारी का अंतिम रूप देने के लिए डेली एक मॉक टेस्ट जरूर लगाना होगा। मॉक टेस्ट लगाने से आपको एक बहुत बड़ा फायदा ये होगा कि आप टाइम लिमिट में ही अपनी तैयारी को देख सकते हैं कि कहाँ पर आपका ज़्यादा टाइम लग रहा है, कौन सा टॉपिक आपका ज़्यादा टाइम ले रहा है और कौन से टॉपिक को आप बहुत जल्दी कवर कर रहे हो, या फिर किस सब्जेक्ट के क्वेश्चंस को आप ज़्यादा टाइम दे रहे हो। इन सब की जानकारी आपको मिलती चली जाएगी और इसका बहुत बड़ा बेनिफिट आपको एग्जाम वाले दिन एग्जाम हॉल में देखने को मिलेगा।
मॉक टेस्ट से आपको पता चल जाएगा कि आपको किस सब्जेक्ट के किस टॉपिक को दोबारा रिपीट करने की ज़रूरत है, दोबारा पढ़ने की ज़रूरत है, कहाँ पर आप वीक हो और कहाँ पर आप स्ट्रांग हो चुके हो, इन सब की नॉलेज आपको मिलेगी। इसलिए आपको अपनी तैयारी का अंतिम रूप देने के लिए मॉक टेस्ट ज़रूर लगाने हैं। आप मॉक टेस्ट ऑनलाइन लगाओ तो ये सबसे बेहतर रहेगा। ऑनलाइन काफ़ी अच्छे प्लेटफॉर्म है जहां पर आप मॉक टेस्ट को परचेज करके वहां पर लगा सकते हो। ऑनलाइन ये रहता है कि ऑनलाइन में आपको एक टाइम लिमिट रहती है और उस टाइम लिमिट में ही आपको एग्ज़ाम अपना देना होता है और इससे बिल्कुल एग्ज़ाम वाली फीलिंग आपको आती है, जैसे आप एग्ज़ाम ही दे रहे हो, इस तरह की फीलिंग आपको वहाँ पर होती है। तो इसलिए कोशिश करना कि आप अपना जो मॉक टेस्ट है वो ऑनलाइन ही लगाओ। दोस्तों, NDA एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए सबसे लास्ट पॉइंट है रिवीजन। दोस्तों, जब आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाता है तो आपको ज़रूरत होती है उसकी प्रैक्टिस की, यानी कि एक तरह से उसके रिवीजन की। दोस्तों, रिवीजन से क्या होता है कि जब आप किसी चीज़ को दोबारा पढ़ते हो तो आपको वही टॉपिक नज़र आते हैं जो आपसे छूट गए हैं, यानी कि जिन पर आपने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया है और वो आपके वीक हैं, उन पर आपका फोकस जाता है और फिर आप उनको भी स्ट्रॉन्ग कर लेते हो। दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि रिवीजन के यहाँ पर दो तरीके हैं। पहला है टेन परसेंट रूल, यानी कि जो आपने नोट्स अभी तक बनाए हैं उनको आप डेली पढ़ो, डेली रिवाइज करो और उनमें से इम्पोर्टेंट दस परसेंट वो आपको लिख लो। और दूसरा तरीका है फ्लैश कार्ड का, यानी कि आप डेली जो पढ़ो उनमें से जो इम्पोर्टेंट लाइनें हैं वो आप एक अलग फ्लैश कार्ड में लिख लो और उसको आप अपने साथ रखो और जब भी जहाँ पर भी आप जाओ उस फ्लैश कार्ड को आप ओपन कर लो और एक बार उनको पढ़ लो। इससे आपको वो इम्पोर्टेंट टॉपिक बिल्कुल पक्का हो जाएगा, एकदम याद हो जाएगा और उसको आप कभी नहीं भूलोगे। और इस तरह से जब कुछ दिन बाद आपका पूरा रिवीजन हो जाएगा और वो फ्लैश कार्ड आपके एग्जाम वाले दिन आपके काम आएंगे, उन फ्लैश कार्ड्स को ही आपको पढ़ के चले जाना है एग्जाम वाले दिन, क्योंकि एग्जाम वाले दिन एग्जाम से पहले इतना टाइम नहीं होता कि आप अपना पूरा सिलेबस पढ़ के जाओ। और दोस्तों, ये फ्लैश कार्ड आपके एग्जाम वाले दिन काम आएंगे, जिस दिन आपको केवल इन फ्लैश कार्ड्स को ही पढ़कर एग्जाम देने के लिए चले जाना है। तो दोस्तों, मैंने आपको इस वीडियो में आपको पूरी फुल इन्फॉर्मेशन दे दी है। साथियों, एग्जाम की तैयारी करना भी एक कला होती है, एक आर्ट होती है और इसको सीखना पड़ता है। दोस्तों, हम अपने चैनल पर इसी तरह के वीडियोस बनाते हैं, तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो पर एक लाइक तो बनता है। और दोस्तों, ये चैनल हमने नॉलेज के लिए ही बनाया है ताकि हम सभी लोगों तक एक सही जानकारी प्रोवाइड करवा सकें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसी ही एक नॉलेजेबल वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।